हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। दोस्तों आज का ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है उन सभी एस्पिरेंट्स के लिए जो भी एस्पिरेंट CISF में हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल पोस्ट की परीक्षा की तैयारी करते हैं। इसमें काफ़ी ज़्यादा कंपटीशन है, आप लोगों का 92 प्लस नंबर किस प्रकार आएगा और साथ के साथ दोस्तों इसमें बेस्ट बुक क्या क्या है, किस प्रकार आप लोगों की स्ट्रेटजी होनी चाहिए कि आपका सिलेक्शन 101% हो जाए। दोस्तों आप लोगों के पास अब बहुत कम समय है, इसीलिए आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को पूरी इन्फॉर्मेशन इसके रिगार्डिंग देने वाला हूं। इसकी परीक्षा को क्रैक करने के लिए सामान्यतः डेली कितना प्रिपरेशन करना पड़ता है और दोस्तों सबसे खास बात कोविड के कारण इसकी परीक्षा कब होगी और इसका टाइपिंग टेस्ट कब तक हो जाएगा। वीडियो को कंप्लीट देखते रहिएगा। वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया हो तो लाइक कीजिएगा, चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। आप लोग इस वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा यदि आप ज़रा भी चाहते हो कि आप लोगों का CISF head constable ministerial पद पर सिलेक्शन हो जाए। यहाँ पर दोस्तों आप लोग देख सकते हो इसमें रिटन एग्जाम होता है, ऑफलाइन आप लोगों का एग्जाम होगा। आप लोगों को दोस्तों सबसे पहले मैं सिलेबस के बारे में बताना चाहता हूं, उसके बाद इसका बेस्ट स्ट्रेटजी, बेस्ट बुक और इसका एग्जाम कब होगा, टाइपिंग टेस्ट के बारे में भी इंफॉर्मेशन दूंगा। स्टेप बाय स्टेप आप लोग देखते रहिए। दोस्तों इसमें 100 क्वेश्चंस होता है, 100 नंबर का होता है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं general intelligence, general knowledge, arithmetic and general English अथवा हिंदी। यहाँ पर दोस्तों स्क्रीन पर आप लोग इसके बारे में डिटेल में देख भी सकते हो। बेसिकली दोस्तों हर एक कॉम्पिटेटिव एग्जाम के लिए जो एक इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट बुक आती है, जैसे कि लूसेंट और आप लोगों का आर एस अग्रवाल का मैथ ईटीसी, आप लोग स्क्रीन पर भी देख सकते हो। कुछ इस प्रकार की एवरग्रीन बुक होती है जो हर एक कॉम्पिटेटिव एग्जाम के लिए स्पेसिफिक रहती है। लेकिन कुछ ऐसी भी बुक होती हैं पार्टिकुलर जो आपके परीक्षा को बिल्कुल टारगेट करती हैं। यहाँ पर स्क्रीन पर आप लोग जो ये देख रहे हो स्टडी गाइड, बिल्कुल दोस्तों CISF head constable ministerial post के लिए बिल्कुल स्टडी गाइड बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अरिहंत पब्लिकेशन का दोस्तों है, हो सकता है आप लोगों के पास पहले से अवेलेबल हो, या आप लोगों के पास अवेलेबल हो तो अच्छी बात है, अवेलेबल हो तो नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में आप लोग कमेंट कर दीजिएगा। यदि नहीं अवेलेबल हो तो लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूं दोस्तों, आप लोग वहां से परचेज कर सकते हो। ये जो आप लोग देख रहे हो ये हिंदी मीडियम वालों के लिए है। यदि आप इंग्लिश लैंग्वेज यूज करते हैं तो यहाँ पर आप लोगों के सामने है, आप लोग यहाँ पर देख सकते हो, वही चीज़ आप लोगों को इंग्लिश मीडियम में देखने को मिल जाएगा। आप लोग यहाँ पर अरिहंत पब्लिकेशन का देख सकते हो। ये दोस्तों गाइड है, इसमें हर प्रकार का क्वेश्चंस रहेगा, चाहे रीजनिंग का हो, चाहे आप लोगों का मैथ हो, चाहे जीके जीएस हो। दोस्तों यानी कहने का मतलब है इसमें आप लोगों का हर प्रकार का क्वेश्चंस रहेगा। जो भी बुक मैं बता रहा हूँ यदि आप लोगों के पास अवेलेबल हो तो अच्छी बात है, नहीं अवेलेबल हो तो नीचे डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दिया हूँ, आप लोग वहां से जाकर परचेज कर लीजिए ऑनलाइन। ये जो आप लोगों को मैं दिखाया अरिहंत पब्लिकेशन का ये गाइड है दोस्तों, लेकिन एक तो आप लोगों को गाइड से प्रिपरेशन करना है, एक तो दोस्तों आप लोगों को प्रैक्टिस सेट भी लगाना है। यदि आप प्रैक्टिस सेट भी लगाना चाहते हो, देख सकते हो किरण पब्लिकेशन का प्रैक्टिस सेट है दोस्तों, इसमें भी बहुत ही अच्छी तरह से सभी क्वेश्चंस मेंशन है। इसमें कुछ ऐसे क्वेश्चंस रहते हैं दोस्तों जो डायरेक्ट भी आप लोग पेपर में जाकर देखोगे। अगर आपके पास प्रैक्टिस सेट ये मौजूद हो तो अच्छी बात है, नहीं मौजूद हो तो नीचे डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दिया हूं, आप लोग वहां से परचेज कर लीजिए। यदि आप प्रैक्टिस सेट हिंदी लैंग्वेज में लगाना चाहते हो तो ये यूज कीजिएगा, यदि आप इंग्लिश लैंग्वेज यूज करते हो तो ये यूज कीजिएगा। बिल्कुल वही चीज़ है दोस्तों, इंग्लिश लैंग्वेज में यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेगा, यहाँ पर आप लोगों को हिंदी लैंग्वेज में देखने को मिलेगा। तो दोस्तों आप लोगों का गाइड क्या रहेगा, आप लोगों का प्रैक्टिस सेट क्या रहेगा, हमने आप सभी को दिखा दिया। अगर बात किया जाए इसमें निगेटिव मार्किंग रहता है कि नहीं, निगेटिव मार्किंग इसमें नहीं रहता है दोस्तों। आप लोग आसानी से पूरे के पूरे क्वेश्चंस अटेंड कीजिएगा। कुछ लोगों के मन में ऐसी आशंका है कि ये भर्ती भी रद्द हो सकती है क्योंकि बहुत ही पुरानी भर्ती है, साल 2019 से ये रिक्रूटमेंट चल रही है। दोस्तों बिल्कुल भी आप लोग ऐसा मत सोचिए, क्योंकि CISF कांस्टेबल ट्रेड्समैन की भी आप लोग देख रहे हो साल 2019 में भर्ती आई थी और इसका परीक्षा भी हो गया, इसका रिजल्ट आने को है। आप लोगों का भी परीक्षा हो जाता, लेकिन दोस्तों आप लोगों का परीक्षा कोविड का संक्रमण उस समय तेजी से बढ़ गया, इसी कारण नहीं हो पाया, नहीं तो आप लोगों का परीक्षा हो जाता। आप लोग ये मत सोचिए कि ये वैकेंसी रद्द हो सकती है, ये वैकेंसी बिल्कुल भी रद्द नहीं होगी, बल्कि इसमें चार सौ उनतीस पद है, चार सौ उनतीस पदों को बढ़ाया जा सकता है, लगभग एक हज़ार समथिंग पद इसमें किया जा सकता है। भर्ती देरी से कंप्लीट हो रही है, इसकी वजह से आप लोगों की पदों की संख्या में बढ़ोतरी हो सकती है। अब बात किया जाए दोस्तों इसके परीक्षा के बारे में, दोस्तों इसके परीक्षा को लेकर अब अपने मन में आप लोग संशय तोड़िए, क्योंकि आप लोगों को मैं बता दूं जैसे ही अब परीक्षाएं सभी संपन्न होगी, अदर डिपार्टमेंट में जितना भी रिक्रूटमेंट रुका हुआ है, जैसे कि एसएससी, सीएचएसएल और आप लोग देख रहे हो यूपीएससी में भी परीक्षा स्थगित हुआ है, यानी सभी डिपार्टमेंट में जितने भी परीक्षाएं स्थगित हुआ है कोविड के कारण वो सभी स्टार्ट होगी, आप लोगों की भी परीक्षा स्टार्ट होगी, क्योंकि सीआईएसएफ रिक्रूटमेंट सेल के पास कोई अदर रिक्रूटमेंट भी नहीं है। आप लोगों का CISF हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल परीक्षा ही केवल आयोजित कराना है। जैसे ही दोस्तों कोविड का संक्रमण कंट्रोल में आएगा, अदर डिपार्टमेंट में परीक्षाएं स्थगित जो हैं वो स्टार्ट होंगी, तुरंत आप लोगों का भी स्टार्ट हो जाएगी। अपनी प्रिपरेशन कंटिन्यू करते रहिए। आप लोगों की परीक्षा दोस्तों most tentative month July month ही बताया गया है और कोविड का संक्रमण मोस्टली दोस्तों उम्मीद है कि मई के लास्ट वीक तक कंट्रोल में आ जाए, जिस तरह दोस्तों इन दिनों कंट्रोल में आ रहा है। आप लोगों को बता दूं अगर कंट्रोल में आ गया तो 15 जून तक इसका शेड्यूल ऑफिशियल बिल्कुल आप लोगों का एग्जाम शेड्यूल आ जाएगा बिल्कुल ऑफिशियल साइट पर, और इसका एडमिट कार्ड भी जून के लास्ट वीक तक आप लोगों को देखने को मिल जाएगा और जुलाई मंथ में इसका परीक्षा आयोजित कराया जा सकता है। लेकिन दोस्तों यदि उससे ज़्यादा भी समय लगा तो आप लोगों का इतना ज़्यादा नहीं लगेगा। जैसे ही आप लोगों का अनादर दोस्तों डिपार्टमेंट में परीक्षा होना शुरू होगा तुरंत ही आप लोगों का भी परीक्षा आयोजित कराया जाएगा। यानी कुल मिलाकर आप लोगों को उतना ही वेट करना है जितना अदर स्टूडेंट वेट कर रहे हैं अदर डिपार्टमेंट की परीक्षा के लिए। कुल मिलाकर अगस्त सितंबर मंथ से ज़्यादा आप लोगों को वेट नहीं करना है।
सो दोस्तों, अगर बात किया जाए डेली बेसिस पर आप लोगों को कितना प्रिपरेशन करना चाहिए जिससे आप लोगों का सिलेक्शन श्योर हो जाए।
दोस्तों रेगुलर बेसिस पर प्रिपरेशन के रिगार्डिंग मैं आप लोगों को ये नहीं कह रहा कि आप लोग आठ घंटा प्रिपरेशन करिए, आप लोग छः घंटा प्रिपरेशन करिए, आपके समझदारी पर ही डिपेंड करता है आपका प्रिपरेशन। कुछ स्टूडेंट एक टॉपिक को आधे घंटे में ही समझ जाते हैं, कुछ स्टूडेंट एक टॉपिक को दो घंटे में समझ पाते हैं। तो आप लोगों का बिहेव करता है मैटर कि आप कितने देरी में इस टॉपिक को समझ पा रहे हो। तो दोस्तों आप लोग उस पर अपने हिसाब से टाइम शेड्यूल बना लीजिए। मैं यही कहूँगा कि चार से पाँच घंटा मिनिमम तो आप लोग प्रिपरेशन करिए ही, क्योंकि हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल पद बहुत ही अच्छी पोस्टिंग मानी जाती है CISF में। दोस्तों वर्क भी काफ़ी अच्छा रहता है, तो आप लोग इसका प्रिपरेशन कीजिए। यदि आप टाइपिंग अभी तक बिल्कुल भी नहीं किए हो, आपको नहीं मालूम है कि टाइपिंग किस प्रकार होता है, कैसे होता है, तो आप लोग अभी से टाइपिंग अपना स्टार्ट कीजिए, रेगुलर बेसिस पर अपना अभ्यास कीजिए, तभी आप लोग इसमें टाइपिंग कर पाओगे। अन्यथा बहुत ज़्यादा स्टूडेंट टाइपिंग टेस्ट में ही छटते हैं, लगभग पैंसठ परसेंट स्टूडेंट यहीं पर छट जाते हैं। तो आप लोग दोस्तों बिल्कुल ऐसा काम ना करो जिससे आप लोगों को दिक्कत हो पाए। इसके अलावा यदि आप टाइपिंग टेस्ट के बारे में डिटेल में समझना चाहते हो तो आप लोग बताइएगा नीचे कमेंट बॉक्स में। टाइपिंग टेस्ट से रिलेटेड अलग से इंफॉर्मेशन एक वीडियो में मैं प्रोवाइड कर दूंगा। यदि आप CISF head constable ministerial की वर्क जानना चाहते हो कि इसमें क्या वर्क करना पड़ता है, कितना छुट्टियां मिलती है, कितना जॉब होता है, जॉब प्रोफाइल के बारे में आप लोग जानना चाहते हो तो नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। किन्हीं अन्य वीडियो में मैं आप सभी को पूरी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कर दूंगा। उम्मीद करते हैं दोस्तों पूरी इन्फॉर्मेशन आप सभी को समझ में आ गया होगा। वीडियो को अपने मित्रों के साथ शेयर कर दीजिएगा जिससे समस्त मित्रों तक पूरी इन्फॉर्मेशन पहुंच पाए। वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कीजिएगा, चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। चलिए।